Hello everyone, Indian judicial service में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग इस वीडियो में दण्ड प्रक्रिया संहिता 1973 के कुछ आए हुए बहुविकल्पी प्रश्नों को देखेंगे। यह जो है उत्तराखंड pcs j 2019 के प्रश्नों से संबंधित हैं। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न यहाँ पर, दण्ड प्रक्रिया संहिता में को निम्नलिखित सूचियों में से किस सूची में शामिल किया गया? तो देखिए, ये जो सूचियों की बात की जा रही है ये हमारे संविधान के अनुसूची सात से संबंधित है, जिसमें तीन सूचियां दी गई हैं। पहली संघीय सूची है, दूसरी राज्य सूची है, तीसरा समवर्ती सूची है। तो जो संघीय सूची है ऐसी सूची होती है जिसमें कि पार्लियामेंट, हमारी पार्लियामेंट, पार्लियामेंट में राष्ट्रपति, राष्ट्रपति, राज्यसभा और लोकसभा तीनों सम्मिलित होते हैं। तो पार्लियामेंट जिसमें कानून बना सकती है वह सूची जो होती है वो संघीय सूची होती है। अब आते हैं राज्य सूची। राज्य सूची वे सूची होती है जिसमें विधानसभा और विधान परिषद और वहाँ के राज्यपाल से मिलकर जो है कानून बनाते हैं, ये, ये राज्य सूची होती है, उस विषय पे कानून बनाने। समवर्ती सूची वे सूचियाँ होती हैं जिसमें जो है पार्लियामेंट और विधानसभाएं राज्यों की दोनों मिलकर कानून बनाते हैं, और अगर उन दोनों के विषय सेम विषय पर दोनों ही कानून बना सकते हैं, और कानून बनाने में अगर कोई कंट्राडिक्शन होता है या आपस में कोई मतभेद होता है तो जो पार्लियामेंट का कानून है वो उस पर प्रिवेल करेगा। चलिए अब देखते हैं, अब आते हैं बात दण्ड प्रक्रिया संहिता। तो दण्ड प्रक्रिया संहिता भी समवर्ती सूची का ही पार्ट है, इसलिए क्योंकि ये इसमें राज्य सरकार और राज्य विधानसभा और पार्लियामेंट हमारी दोनों ही कानून बनाते हैं। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। दण्ड प्रक्रिया संहिता की निम्नलिखित धाराओं में से कौन सी धारा प्रतिरक्षा के साथ से संबंधित है? तो प्रतिरक्षा के साथ से संबंधित है धारा 243, 243 है, ये evidence ऑफ डिफेंस की बात करती है। और 264 जो धारा है वो judgement in case of trial summarily, यानी जो है समरली रूप से कोई ट्रायल हो रहा है किसी जजमेंट कोर्ट केस का, तो उसका जजमेंट देने की बात करती है। अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री, दण्ड प्रक्रिया संहिता की निम्नलिखित धाराओं में से किस धारा के अंतर्गत सम्मन मामलों को वारंट मामलों में परिवर्तित करने की न्यायालयों की शक्ति प्रदान की गई? तो यहाँ पर जो सबसे महत्वपूर्ण बात है, यानी जो सम्मन मामले हैं उनको वारंट मामलों में कन्वर्ट करने की बात किस धारा में कही गई है? तो जो सम्मन मामले हैं उनमें वारंट मामले में कन्वर्ट करने की जो बात है वो धारा 259 में कही गई है। अगले प्रश्न पे आते हैं। चलिए इसमें देख लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो है धाराएं दी गई हैं, जैसे कि ऑप्शन सी है धारा 301। धारा 301 जो है वो अपीयरेंस ऑफ पब्लिक प्रोसिक्यूटर, मतलब पब्लिक प्रोसिक्यूटर की न्यायालय में मौजूदगी की बात करता है। और धारा 302, 302 कहता है कि जो भी न्यायालय में विचारण शुरू होगा तो विचारण शुरू करने का जो प्रावधान है वो पब्लिक प्रोसिक्यूटर के द्वारा ही किया जाएगा। डिफेंस उसके बाद अपने आएगा, पहले पब्लिक प्रोसिक्यूटर जो है आरोप विरचित करेगा, वो बताएगा कि अभियुक्त ने क्या अपराध किए हैं और उस पर चर्चा शुरू करेगा। धारा 322, धारा 322 कहती है procedure in case which magistrate can not dispose of, ऐसी, ऐसे मामलों की प्रक्रिया जिसमें मजिस्ट्रेट जो है उन मामलों का निस्तारण नहीं कर सकता है। तो ये बात धारा 322 में कही गई है। ठीक है, तो यहाँ पर सम्मन मामलों को वारंट मामलों में कन्वर्ट करने की शक्ति जो है 259 में दी गई है। चलिए क्वेश्चन नंबर 4 पे आते हैं। संपत्ति की कुर्की के बारे में दावे और आपत्तियों का प्रावधान दंड प्रक्रिया संहिता की निम्नलिखित में से किस धारा में किया गया है? तो जो संपत्ति की कुर्की का जो मामला है उसमें जो है दंड प्रक्रिया संहिता की किस धारा में ऐसा किया गया? तो संपत्ति की जो कुर्की के बारे में दावा और जो आपत्तियां हैं उनका प्रावधान धारा 84 में किया गया, यानी ऑप्शन ए सही है यहाँ पर। और यहाँ पर धारा 85 की बात करें तो धारा 85 जो है संपत्ति में की जो हुई जो भी कुर्की हुई है संपत्ति, उस संपत्ति को निर्मुक्त कराने और वापस प्राप्त करने के लिए जो है जो है विवाद लाया जाता है, जो बात कही जाती है वो धारा 85 में कही गई है। धारा 86 क्या प्रावधान करती है? धारा 86 जो है कहती है वापसी के लिए आवेदन जो होता है नामंजूर करने का जो आदेश दिया गया उसकी अपील की बात करती है। तो धारा 86 जो है वो अपील के प्रावधान की बात करती है यहाँ पर। तो जो अपील है वो धारा 86 में दी गई है। और धारा 87 क्या कहती है? धारा 87 कहती है सम्मन के स्थान पर या उसके अतिरिक्त वारंट का जारी किया जाना, ये बहुत ही महत्वपूर्ण धारा है, यहाँ पर इंपॉर्टेंट धारा है। तो धारा 87 जो है सम्मन के स्थान पर जो है अतिरिक्त रूप से वारंट यहाँ पर जारी करने का प्रावधान धारा 87 बताती है। ठीक है, तो अगले प्रश्न पे आते हैं, प्रश्न नंबर 5, दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 144 के अंतर्गत आदेश की वैधता होती है। तो यहाँ पर सीधा प्रश्न है, ये आदेश की वैधता 2 माह की होती है। जो धारा 44 है उसके अंतर्गत जो भी आदेश दिया जाता है मजिस्ट्रेट के द्वारा वो उसकी वैधता 2 माह तक के लिए होती है। अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 6, मृत्युदंड को निष्पादन को मुलतवी करने की शक्ति प्रदत्त है। तो ये जो कंफर्मेशन की बात करता है यहाँ पर, तो ऐसी शक्ति पहली बात किस न्यायालय को दी गई है? तो ऐसी शक्ति जो है हाई कोर्ट को यहाँ पर दी गई है। और तो यहाँ पर उत्तर हो जाएगा आपका उच्च न्यायालय, ऑप्शन सी। और ये शक्ति किस धारा में दी गई है? देखिए यहाँ पर जो धारा है वो 368 में हाई कोर्ट को पावर दी गई है मृत्युदंड को कंफर्म करने की या उसे मुलतवी करने की शक्ति। क्वेश्चन नंबर सेवन, एक अभियुक्त व्यक्ति दंड प्रक्रिया संहिता की निम्न किस धारा के अधीन सक्षम साक्षी हो सकता है? बहुत ही महत्वपूर्ण और अच्छा प्रश्न है ये। ऑप्शन डी यहाँ पर सही है। धारा 315 में अभियुक्त जो है वो सक्षम साक्षी होता है। देखिए यहाँ एक धारा बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तीन सौ तेरह, तीन सौ तेरह, तीन सौ तेरह धारा में क्या होता है कि जो है एक्यूज होता है वो विटनेस के तौर पर उसकी यहाँ पर एग्जामिनेशन किया जाता है 313 में। एक देखिए धारा एक में भी एग्जामिनेशन होता है, वो बिफोर मतलब before charge, framing of charge, और ये जो है 313 का है, ये आफ्टर फ्रेमिंग ऑफ चार्ज यहाँ पर हो रहा है। तो ये इन दोनों में अंतर है और दोनों में यहाँ पे एग्जामिनेशन ऑफ विटनेस है बाय द मजिस्ट्रेट. तो यहाँ पर इस प्रश्न में सक्षम साक्षी जो होगा आपका अभियुक्त जो है वो धारा 315 में होता है। धारा 314 क्या कहती है? धारा 314 जो है वो ओरल आर्गूमेंट की बात करती है, यानी जो वहाँ पर अटॉर्नीज हैं और एडवोकेट्स हैं उनके ओरल आर्गूमेंट होते हैं, उसमें से अगर कोई मेमोरेंडम लिखित पत्र देता है न्यायालय में तो उसकी बात 314 में की गई है। 316 क्या कहती है? 316 ऐसा प्रावधान करती है कि कोई बात जो कोई इन्फ्लुएंस नहीं करेगी, to be use to induce the disclosure, यानी जो 315 में गवाही दी जा रही है अभियुक्त के द्वारा, उसमें कोई अन्य ऐसी बात जो उसमें उसको दबा का मतलब उसको जो है इन्फ्लुएंस, इंड्यूस, इंड्यूसमेंट, थ्रेड और प्रॉमिस इस तरह के जो है प्रभाव में आकर नहीं की जाएगी, तो उसके लिए उसको रिमूव करने के लिए धारा 316 प्रावधान करती है। और 317 जो है ये प्रोविजन करती है फॉर इंक्वायरी और trial in absence of occurrence of accused. तो जो 317 ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण धारा है, इसमें कहता है कि जो इंक्वायरी और इन्वेस्टिगेशन ट्रायल होगा, इन्वेस्टिगेशन नहीं ट्रायल हो रहा है, वो एक्यूज के एब्सेंस में होगा। तो किन कंडीशंस में एब्सेंस में होगा, ये बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य है। कौन सी कंडीशन हो सकती है? जब एक्यूज जो है जानबूझकर ट्रायल प्रोसीजर को डिस्टर्ब करना चाहता है, लगता है कि एक्यूज की प्रेजेंस बहुत नेसेसरी नहीं है ट्रायल में, तो इन दोनों ही कंडीशन में एक्यूज की एब्सेंस में यहाँ पर इंक्वायरी और ट्रायल मजिस्ट्रेट कंडक्ट करा सकता है। तो ये धारा सत्रह एक तीन सौ सत्रह इस चीज़ की बात करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट, दंड प्रक्रिया संहिता के द्वितीय अनुसूची का कौन सा प्रारूप आरोप से संबंधित है? तो द्वितीय अनुसूची, पहली बात तो दंड प्रक्रिया संहिता में दो अनुसूचियां दी गई हैं। पहली अनुसूची है वो उसमें संज्ञेय और असंज्ञेय अपराध और उसमें जो दंड के बारे में बताती है, कौन सा मजिस्ट्रेट जो होगा उसका संज्ञान लेगा, ये सब सारी चीज़ें उसमें दी गई हैं। द्वितीय अनुसूची में विभिन्न टाइप के जो प्रक्रियाएं हैं, जैसे वारंट जारी करना, सम्मन जारी करना, उनके जो फॉर्म्स हैं, जो भी उनका जो आरोप मतलब जो फॉर्म है, जैसे आरोप पत्र है या उसका क्या खाका होगा, उन सब बारे में, उन सब चीज़ों के बारे में बताया गया है। तो यहाँ पर है कौन सा प्रारूप आरोप के संबंधित है, तो यहाँ पर जो है ऑप्शन बी सही है, यानी प्रारूप संख्या बत्तीस जो है वो आरोप से संबंधित है। इसमें बताया जाएगा कि आरोप का पत्र किस तरीके का होगा, किस तरह से प्रश्नावली डाली जाएगी, क्या उसमें जो है उसको तैयार किया जाए किस तरीके से। तो ये चीज़ उसमें आरोप बत्तीस में दी गई है, मजिस्ट्रेट कैसे उसमें जो है फ्रेमिंग करेगा, तो ये चीज़ है। अगला है यहाँ पर ऑप्शन ए जो है वो धारा मतलब यहाँ पर प्रारूप संख्या इकतीस जो है वो ये बताता है कि मजिस्ट्रेट जो होगा वो यहाँ पर notification of commencement by magistrate, magistrate जो होगा एक नोटिफिकेशन जारी करता है पब्लिक प्रोसिक्यूटर को कि वो जो है विचारण की जो प्रक्रिया है उसको प्रारंभ करने के लिए यहाँ पर आए, यानी कि यहाँ पर जो नोटिस पब्लिक प्रोसिक्यूटर को मजिस्ट्रेट देगा वो प्रारूप संख्या एक के तहत जो है उस नोटिस का खाका तैयार किया जाएगा। अगला यानी वो फॉर्म यहाँ पर इकतीस में दिया हुआ है। प्रारूप संख्या तैंतीस, प्रारूप संख्या तैंतीस जो है वो विटनेस को सम्मन जारी करने के बारे में बताता है, यानी किस तरीके का सम्मन जो होगा प्रारूप है वो संख्या तैंतीस में दिया हुआ है। अगला यहाँ पे चौंतीस, प्रारूप संख्या चौंतीस, यदि कारावास या जुर्माने का दंडादेश, ठीक है, न्यायालय द्वारा दिया गया है तो उस पर सुपुर्दगी का वारंट, यानी जो वारंट मजिस्ट्रेट जारी करेगा कि अगर कोई कारावास दिया है तो उसको लागू कराने का और जुर्माना दिया है तो जुर्माना भरने के लिए जो है उसकी सुपुर्दगी का जो है प्रारूप जो है संख्या चौंतीस में दिया गया है। तो इस प्रश्न का जो उत्तर है, आरोप का जो प्रारूप होगा वो प्रारूप संख्या बत्तीस में दिया गया है। Question number nine, question number nine कहता है यहाँ पर दंड प्रक्रिया संहिता की धारा संतानवे के अनुसार निम्नलिखित में से कौन तलाशी वारंट जारी नहीं कर सकता है? तो धारा संतानवे के तहत आपका सशस्त्र न्यायालय यानी सेशन कोर्ट जो है वो तलाशी वारंट जारी नहीं कर सकता है, क्योंकि जो धारा संतानवे है उसके तहत जो है district magistrate, SDM and first class magistrate तीनों ही लोग जो है जो है तलाशी वारंट जारी कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, निम्नलिखित में से कौन सा वाद न्यायालय के अभियुक्त की परीक्षा करने की शक्ति से संबंधित है? तो इसमें जो है ऑप्शन ए और बी दोनों सही होंगे, यानी बाबा बनाम महाराष्ट्र राज्य केरल केवल, और यहाँ पर दुर्लभ सिंह बनाम दुर्बल सिंह बनाम राज्य, दोनों ही वादों में जो है न्यायालय की अभियुक्त की परीक्षा, न्यायालय के अभियुक्त की परीक्षा करने की शक्ति से संबंधित वाद हैं ये दोनों ही। और न्यायालय किस धारा में अभियुक्त की परीक्षा करता है? तो धारा तीन सौ तेरह में न्यायालय जो है अभियुक्त की परीक्षा करता है। और मजिस्ट्रेट किसमें करता है? एक सौ चौंसठ में, यानी वन सिक्सटी फोर में मजिस्ट्रेट करता है। अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन, उच्च न्यायालय धारा चार सौ बयासी के अधीन अंतर्निहित शक्तियां निम्नलिखित में से किन धाराओं का, आ, किन धारा, आ, किन आधारों पर उपयोग कर सकता है? तो जो चार सौ बयासी की अंतर्निहित शक्तियां हैं हाई कोर्ट की, उच्च न्यायालय की, वो किन आधारों पर उपयोग कर सकता है? तो यहाँ पर है विरलतम से विरल मामलों में, एक्स डेबिटो जस्टिस एंड न्यायालय की कार्रवाई का दुरुपयोग निवारित करने हेतु और उपरोक्त में से सभी। तो यहाँ पर उपरोक्त में से सभी होगा, यानी जो न्यायालय है वो अपनी इनहेरेंट शक्ति उच्च न्यायालय सेक्शन 482 482 के तहत विरलता विरल मामलों में भी कर सकता है, एक्स डेबिटो जस्टिस में कर सकता है और न्यायालय की कार्रवाई का दुरुपयोग निवारित करने हेतु भी कर सकता है। यानी न्यायालय की जो प्रोसीडिंग है उसका दुरुपयोग न किया जाए, विचारण को लंबा ना खींचा जाए जिससे डिले इन जस्टिस हो, तो इन सभी मामलों में कर सकता है। यानी और इसकी जो गाइडलाइंस है वो किस मामले में न्यायालय को दी गई, तो यहाँ पर जो है state of state of Haryana Haryana versus Bhajan Lal के केस में है। भजन लाल के केस में जो है सुप्रीम कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर भजन लाल के केस में गाइडलाइंस दिया था। भजन लाल के केस में गाइडलाइंस इसमें दी गई थी, जिसमें कि सुप्रीम हाई कोर्ट की उच्च न्यायालय की चार सौ बयासी शक्तियों के बारे में प्रावधान बताए गए हैं। अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, यदि एक न्यायाधीश को अपने निर्णय के लिखने के पश्चात लिखने के पश्चात लेकिन खुले न्यायालय में सुनाने के पूर्व मृत्यु हो जाती है तो वह निर्णय माना जाएगा। देखिए बहुत ही अच्छा प्रश्न है ये। यहाँ पे एक न्याय, एक न्यायाधीश है जो अपने निर्णय को लिख लिख लिया है, उसने तैयार कर लिया है, परंतु उसने खुले न्यायालय में ऐसे निर्णय को नहीं सुनाया अभी तक और उससे पहले उसकी मृत्यु हो जाती है तो वह निर्णय माना जाएगा। तो ऐसा निर्णय जो है वो क्या माना जाएगा? ऐसा निर्णय जो है वो न्यायाधीश की राय माना जाएगा, क्योंकि जो निर्णय होते हैं, निर्णय का जो सुनाने का प्रावधान है वो धारा 353 में दिया गया है। 353 क्लियर कहती है कि जो न्यायालय होगा वो निर्णय को लिखेगा या लिखवाएगा, लिखवाने के बाद उसको ओपन कोर्ट्स में प्रोनाउंस करेगा, सुनाएगा, और उसके बाद उसमें डेट और साइन हर एक पेज में अगर उसने स्वयं नहीं लिखा है तो हर एक पेज में साइन करेगा, और अगर उसने स्वयं लिखा है तो उसके अंत में उसको साइन करना होगा, डेट और साइन डालने होंगे। तो यहाँ पर जो है मजिस्ट्रेट की मृत्यु हो जाती है सुनाने से पूर्व और हस्ताक्षर और उसमें डेट डालने से पूर्व, दिनांक डालने से पूर्व, तो ऐसा निर्णय जो होगा वो न्यायाधीश, जो मरने वाला न्यायाधीश, उसकी राय माना जाएगा। तो यहाँ पर ऑप्शन बी सही होगा। अगले प्रश्न पे आते हैं, प्रश्न नंबर तेरह, दंड प्रक्रिया संहिता की धारा एक सौ चौंसठ के अंतर्गत स्वीकृति को कौन अभिलिखित कर सकता है? कोई न्यायिक मजिस्ट्रेट जो अधिकारिता रखता है। यहाँ पहला प्रश्न में पहला ऑप्शन है न्यायिक मजिस्ट्रेट। कोई न्यायिक मजिस्ट्रेट जिसकी अधिकारिता ना हो, तो यहाँ न्यायिक मजिस्ट्रेट जिसकी अधिकारिता नहीं है, पहले वाले में अधिकारिता थी।
ऑप्शन सी है यहाँ पर, कोई महानगरीय मजिस्ट्रेट जिसकी अधिकारिता ना हो, तो यहाँ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट है और जिसकी अधिकारिता नहीं है, तो ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इस प्रश्न में ऑप्शन डी ही सही है, क्योंकि जो कन्फेशन होती है वो कोई भी मजिस्ट्रेट रिकॉर्ड कर सकता है। क्वेश्चन नंबर 14, निम्नलिखित में से किस वाद में यह प्रतिपादित किया गया है कि पुलिस एवं न्यायपालिका का एक दूसरे के पूरक हैं? तो ये बात जो है ऑप्शन ए में कही गई है, किंग एम्परर बनाम नाजिद, नाजिर अहमद। नाजिर अहमद के बाद में ये बात ऐसी कही गई, दोनों लोग जो हैं वो एक दूसरे के पूरक हैं। अगला यहाँ पर ऑप्शन बी में है चिं-, आनंद, आनंद चिंतामणि धीगे बनाम महाराष्ट्र राज्य। तो आनंद चिंतामणि धीगे बनाम महाराष्ट्र राज्य जो है वो धारा पंचानवे एक के से संबंधित है, जहाँ पर जो है राज्य सरकार ऐसे पब्लिकेशन और बुक्स और प्रिंटिंग्स पर रिस्ट्रिक्शन लगा सकती है, उसमें बताया गया है ये, तो उससे संबंधित मामला था ये। मनीषी जैन का मामला है, ये धारा चार सौ बयासी की बात करता है, जिसमें कि inherent power of high court है, जिसमें कि वो प्रोसीडिंग को क्वैश करने की शक्ति रखता है, उसके बारे में प्रावधान मनीषी जैन के मामले में कहा गया है। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाता है ऑप्शन ए, किंग एम्परर बनाम नाजिर अहमद। अगले प्रश्न पे आते हैं, प्रश्न नंबर 15, दंड प्रक्रिया संहिता के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर बलात्संग से हुए व्यक्ति की शारीरिक परीक्षा, ये सही है एकदम। धारा एक सौ चौंसठ ए में जो है बलात्संग से पीड़ित व्यक्ति जो है उसकी जो है शारीरिक परीक्षा होती है, यहाँ पर मेडिकल एग्जामिनेशन यहाँ पर होता है उसका। अगला है ऑप्शन बी, भारत के किस बाहर किसी देश या स्थान के अन्वेषण के लिए सक्षम अधिकारी का अनुरोध पत्र, तो धारा एक सौ जो है छाछठ ए में ऐसा पत्र जारी किया जाता है, ये भी ऑप्शन ठीक है यहाँ पर, क्योंकि सुमेलित नहीं होने की बात करता है। अगला यहाँ पर ऑप्शन है जब साक्ष्य अपर्याप्त हों तो अभियुक्त को छोड़ा जाना, 167, 167 में साक्ष्य अ-, अपर्याप्त से की बात नहीं की गई है। 167 कहता है when the investigation is not completed by the police, जब इन्वेस्टिगेशन यानी अन्वेषण जो है वो पुलिस के द्वारा पूर्ण नहीं किया जाता है तो अभियुक्त को जो है छोड़ दिया जाता है। और ऐसा इन्वेस्टिगेशन 24 घंटे के अंदर होना चाहिए, तो जो 24 घंटे के अंदर नहीं होता तो वहाँ पर जो अभियुक्त को छोड़ने का प्रावधान है जमानत पे, तो यहाँ पर ये गलत है। और जो है डी कहता है अन्वेषण, अ, में कार्रवाइयों की डायरी, तो हाँ ये 172 में केस डायरी की बात की गई है, सीडी की बात की गई है, तो यहाँ पर आंसर सी होगा, ऑप्शन सी।
प्रश्न नंबर सिक्सटीन, दंड प्रक्रिया संहिता की निम्नलिखित कौन सी धारा पीड़ित प्रतिकर स्कीम का उपबंध नहीं करती है? तो यहाँ पर जो है दंड प्रक्रिया की जो पीड़ित प्रतिकर का उपबंध नहीं करती है धारा, ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन प्रश्न में कुछ यहाँ पर दिक्कत है, यहाँ पर उपबंध का पीड़ित दंड प्रक्रिया संहिता की निम्न में कौन सी धारा उपबंध करती है होना चाहिए, क्योंकि जो इसमें चार ऑप्शन दिए हुए हैं तो ऑप्शन ए जो होगा वो ऑप्शन बी यहाँ पर सही है, क्योंकि पीड़ित प्रतिकर जो है वो सेक्शन 357 ए में दिया गया है और सेक्शन 300 और क्योंकि स्कीम की बात की गई तो जो दंड प्रक्रिया संहिता में जो स्कीम की बात है वो धारा 357 ए में बताया गया है। और ये कब लागू हुआ तो ये 7 जनवरी 2019 से लागू हुआ था और बाकी जो सेक्शन इससे संबंधित नहीं है, इससे कोई प्रावधान ही नहीं है। सीज अगला प्रश्न पे आते हैं, प्रश्न नंबर सत्रह, बलात्संग पीड़ित का नाम का उल्लेख नहीं किया जाना जाएगा, निम्नलिखित में से किस वाद में प्रतिपादित किया गया था? तो ये बात यानी बलात्संग से जो पीड़ित व्यक्ति है, पीड़ित का नाम उजागर नहीं होगा समाचार पत्रों में और यहाँ तक कि न्यायालय में भी, तो एक काल्पनिक नाम उपयोग किया जाता है। जैसे निर्भया है, निर्भया भी बहुत ही हाईलाइटेड हुआ था, बहुत ही जघन्य अपराध हुआ उसमें, तो जो निर्भया है ये एक काल्पनिक नाम था। तो इसी तरह से तो ये बात जो है इसका प्रावधान किसमें बनाया गया, यस कृष्णन रामकृष्णन बनाम राज्य के मामले में, यानी एल एस रामकृष्णन बनाम राज्य में ऐसा जो है प्रावधान सुप्रीम कोर्ट ने बनाया। अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 कहता है दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 190। तो धारा 190 में क्या होता है, धारा 190 में मजिस्ट्रेट के संज्ञान लेने की शक्ति के बारे में प्रावधान किया गया है के तहत एक मजिस्ट्रेट द्वारा एक संज्ञेय अपराध का अन्वेषण का आदेश दे सकता है। तो यह दंड प्रक्रिया संहिता की निम्नलिखित किस धारा में उपबंधित है? तो ये जो है धारा one six, one fifty six option three, यानी वन फिफ्टी सिक्स थ्री में ऐसा प्रावधान मजिस्ट्रेट जो होगा वो अन्वेषण करने का आदेश पुलिस को दे सकता है एक सौ छप्पन तीन में। और एक सौ चौवन, एक सौ चौवन तीन क्या कहती है, एक सौ चौवन तीन ये कहती है जब पुलिस एफआईआर लिखने से मना कर सकती है तो जो पीड़ित पक्षकार है या कोई भी ऐसा व्यक्ति है जो एफआईआर लिखने के लिए गया था, लिखाने के लिए गया, वो मजिस्ट्रेट या एसपी को, सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस को एक रिटर्न लेटर लिखकर भेज सकता है। उसका प्रावधान इसमें दिया गया है वन फिफ्टी फोर थ्री में दिया गया है। वन फिफ्टी फाइव थ्री क्या कहती है, वन फिफ्टी फाइव थ्री कहती है कि पुलिस ऑफिसर जो होगा वो एनसीआर में पहली बात तो एफआईआर नहीं लिख सकता है, परंतु अगर उसे कोई आदेश मिलता है तो वो वही पावर रखेगा जो कि कॉग्निजेबल यानी कॉग्निजेबल केस में भी करता है, यानी एनसीआर के मामले में भी वो उतनी ही शक्ति का उपयोग कर सकता है जितना कि कॉग्निजेबल में करता है। ये बात 155 थ्री में कही गई है। 174 थ्री ऐसी कोई धारा ही नहीं है। अगले प्रश्न पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 19, दंड प्रक्रिया संहिता के तहत निम्नलिखित में से कौन सा अपराध आपराधिक दंड प्रक्रिया संहिता धारा पंचानवे के तहत आता है? तो यहाँ पर ऑप्शन ए है पंचानवे, धारा पंचानवे के तहत आता है। तो ऑप्शन ए है twenty four A, twenty four A sedition की बात करता है आईपीसी के, तो इसमें राजद्रोह की बात है। और ऑप्शन बी है यहाँ पे 153 और 153 ए और 153 बी, दोनों धाराएं यहाँ पे। और ऑप्शन सी केवल और ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर उपरोक्त सभी होगा, यानी धारा पंचानवे के तहत सभी ये सारी धाराएँ आती हैं। 153 ए क्या कहता है? 153 ए कहता है कि धर्म, मूल और जाति, भाषा इत्यादि के आधार पर लोगों में हिंसा फैलाना, लड़ाई करने के लिए उन्हें उकसाना जो है धारा एक सौ तिरपन ए कहती है। एक सौ तिरपन बी क्या क्या है? एक सौ तिरपन बी जो है ऐसे लांछन लगाना जो राष्ट्रीय अखंडता को प्रतिकूल, यानी ऐसी बातें करना जो राष्ट्रीय अखंडता और एकता को नुकसान पहुंचाने वाले हैं, तो उन पर ये जो है ऐसे व्यक्तियों पर धारा एक सौ तिरपन बी लगाई जाती है। धारा दो सौ बानवे, ये धाराएँ जो हैं ऐसी अश्लील पुस्तकों का विक्रय करना बाजार में अश्लील पुस्तकों के विक्रय के लिए है। और यहाँ दो सौ तिरानवे जो है ऐसी पुस्तकें, यही उसी से संबंधित है, बस थोड़ा एक्सटेंड किया गया है, ऐसी पुस्तकें यूथ को और ऐसे तरुण व्यक्ति को यानी जुवनाइल को दी जाएँ, ना बेची जाएँ, उनको बेचने से रोकने के लिए है। और जुवनाइल जो यहाँ पर तरुण व्यक्ति है उसकी एज यहाँ पर ट्वेंटी वर्ष डिसाइड की गई है, तो बीस वर्ष से कम आयु के लड़के या लड़कियों किसी को भी ऐसी पुस्तकें नहीं बेची जाएंगी। और यहाँ पर दो सौ पंचानवे ए, दो सौ पंचानवे ए कहता है धर्म और धार्मिक विश्वासों का अपमान नहीं किया जाएगा, जो भी व्यक्ति करता है तो उस, उसके ऊपर ये धारा लगाई जाएगी। तो उपरोक्त सभी धाराएं धारा एक सौ धारा पंचानवे के तहत आती हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कहता है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए जो दंड प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत संक्षिप्त विचारण से संबंधित हैं। नीचे दिए गए कोड की सहायता से सही उत्तर चुनिए। पहला ऑप्शन है यहाँ पे भारत, पहला यहाँ पे तथ्य है, भारतीय दंड संहिता के अंतर्गत चार सौ चौवन एवं चार सौ छप्पन के अधीन अपराधों का विचारण संक्षिप्त विचारण किया जा सकता है। अगला है यहाँ पे ऑप्शन सेकंड तथ्य है, तीन माह से अनधिक के लिए कारावास किसी दोष सिद्ध के मामले में नहीं दिया जा सकता। ऑप्शन सी है यहाँ पे संक्षिप्त विचारण के लिए सम्मन मामलों के लिए विचारण की प्रक्रिया का अनुसरण अनुसरण किया जाएगा। और यहाँ पर ऑप्शन आते हैं, केवल एक और दो दोनों सही, ऑप्शन बी है यहाँ पे दो और तीन दोनों सही है, ऑप्शन सी है यहाँ पे एक और तीन दोनों सही है, ऑप्शन डी है यहाँ पर एक दो तीन जो है तीनों यहाँ सही है। तो देखिए यहाँ पर जो धारा दी गई संक्षिप्त विचारण की बात की है, तो संक्षिप्त विचारण में जो आईपीसी की धारा एक सौ चौवन है और एक सौ छप्पन के मामले हैं वो संक्षिप्त विचारण में आते हैं। और इसमें जो सज़ा दी जाती है, यहाँ पर जो सज़ा है यहाँ तीन वर्ष से कम, पहली बात जो यहाँ पर विचारण में आते हैं तीन वर्ष से कम सज़ा वाले जो है मामले उनका विचारण किया जा सकता है। और यहाँ पर जो है सज़ा देने की बात है तो इसमें जो सज़ा दी जाती है वो तीन माह से अनधिक, तीन माह से अधिक की सज़ा नहीं दी जाती है। तो ये हो जाएगा। और अगला है संक्षिप्त विचारण में सम्मन मामलों, हाँ तो संक्षिप्त विचारण में सम्मन मामलों के जैसे ही ट्रायल होता है। यहाँ पर जो है चार्ज फ्रेमिंग का प्रावधान नहीं है, यहाँ चार्ज नहीं फ्रेम किया जाता है पहली बात, तो इसीलिए ये तीनों ही ऑप्शन सही हैं। तो आंसर हो जाएगा option D. Question number twenty one पे आते हैं, धारा फोर्टी वन बी, धारा फोर्टी वन बी दंड प्रक्रिया संहिता में आपराधिक प्रक्रिया संहिता संशोधन अधिनियम द्वारा निम्नलिखित में से किस वर्ष में अंतर्स्थापित किया गया था? तो देखिए जो धारा फोर्टी वन बी है वो एक्ट 2008 के द्वारा अंतर्स्थापित किया गया, तो यहाँ पर ऑप्शन ए सही होगा। और ये ये जो है इन्फोर्स कब किया गया? तो ये इन्फोर्स जो है वो एक नवंबर 2010 को हुआ। तो यहाँ पर जो है ऑप्शन ए सही है, अधिनियम 2008 के तहत। अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 22, कोई न्यायालय किसी अपराध का संज्ञान आपराधिक प्रक्रिया संहिता के अधीन परिसीमा काल की समाप्ति के पश्चात धारा चार सौ चार सौ अड़सठ के अधीन नहीं करेगा। निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? ऑप्शन ए आते हैं, छः माह छः मास होगा यदि अपराध केवल जुर्माने से दंडनीय। यह यह ये बिल्कुल सही है। यहाँ पर अगर कोई अपराध ऐसा अपराध है जिसका जो पनिशमेंट है वो सिर्फ फाइन है, तो उसमें लिमिटेशन जो होगी वाद दाखिल करने की वो सिर्फ छः माह होगी, सिक्स मंथ बहुत है यहाँ पर। अगला आते हैं ऑप्शन बी है, एक वर्ष होगा यदि अपराध एक वर्ष से अनधिक के अवधि के लिए कारावास। हाँ ये भी सही है। यहाँ पर अगर कोई अपराध ऐसा है जिसका दंड एक वर्ष का है तो उसका लिमिटेशन भी एक वर्ष तक होगा। ऑप्शन सी आते हैं, दो वर्ष होगा यदि आर्थिक अपराधों के मामले में। ये ऑप्शन यहाँ पर सही नहीं है। और यहाँ हमारे प्रश्न में भी कहा गया कौन सा सही नहीं है, तो उत्तर इस प्रश्न का तो यही होगा कि आर्थिक मामलों के ऐसा कोई प्रावधान ही नहीं दिया गया है 468 में। आर्थिक मामलों में जो है दो वर्ष का लिमिटेशन, ऐसा कुछ नहीं है यहाँ पर। अगला ऑप्शन डी है, तीन वर्ष होगा यदि अपराध एक वर्ष से अधिक किंतु तीन वर्ष से अनधिक अवधि के लिए, यस ये सही है। अगर तीन, एक वर्ष से अधिक है, यानी दो वर्ष का अपराध मिल रहा, अब सजा मिल रही है अपराध की, तो उसका लिमिटेशन तीन वर्ष का होगा, या दो या ढाई या एक से अधिक अगर वर्ष का सजा है तो उसका लिमिटेशन उस वाद को दाखिल करने के लिए जो है तीन वर्ष का समय दिया जाता है। हाँ, अगर कोई ऐसा अपराध है जिसकी सजा तीन वर्ष से अधिक है तो उस मामले में कोई लिमिटेशन का प्रावधान नहीं है, कभी भी मामला दाखिल किया जा सकता है जैसे ही उस चीज़ का पता चलता है। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन सी हो जाएगा। अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 23, वे अनियमितताएं जो कार्रवाई को दूषित नहीं करती हैं का प्रावधान दंड प्रक्रिया संहिता का निम्नलिखित में से किस धारा में दिया गया है? तो ये जो है ऑप्शन बी सही है। यहाँ पर 460, 460 में मजिस्ट्रेट द्वारा जो कार्रवाइयाँ की गई हैं तो उसमें अगर कोई गलती हो जाती है तो ऐसी गलतियाँ जो है वो प्रक्रिया को दूषित नहीं करती हैं, उससे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। इसका प्रावधान धारा 460 में दिया गया है। 461 क्या कहती है? मतलब मजिस्ट्रेट द्वारा या न्यायालय में ऐसी कोई प्रक्रिया की जाती है जिससे उसका प्रभाव उस, उस जजमेंट या उस केस में पड़ता है, तो ऐसा प्रभाव जो होगा वो महत्व रखता है, तो महत्व रखेगा और उससे उस प्रक्रिया पर प्रभाव पड़ेगा और जजमेंट पर प्रभाव पड़ेगा, यानी विटिएट करेगा प्रोसीडिंग को। तो ऐसी जो बात है ये 461 में कही गई है। चार सौ बासठ क्या कहती है? तो चार सौ बासठ जो है वो गलत स्थान पर जो है कार्रवाई के विचारण की बात करती है। अगर गलत स्थान पर कार्रवाई होती है तो उसका क्या प्रभाव पड़ेगा? तो जब गलत स्थान पर कार्रवाई होने का भी कोई प्रभाव नहीं है जब तक कि एंड ऑफ जस्टिस ना हो जाए, न्याय की विफलता अगर होती है गलत स्थान पर कार्रवाई होने की, तो उसका प्रभाव पड़ेगा और विचारण पुनः किया जाएगा। परंतु अगर ऐसा नहीं होता तो ऐसा कोई भी प्रभाव जो है चार सौ बासठ कहती है, इसमें कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। चार यहाँ पर आते हैं four hundred fifty eight, four hundred fifty eight कहती है यहाँ पर procedure where is no claimant the appear within six month, यानी कोई संपत्ति है जिसका कोई दावेदार छः महीने के तक नहीं आता है तो उसका प्रावधान जो है यहाँ पर 458 में कहा गया है। तो यहाँ पर जो है वे अनियमितताएं जो कार्रवाई को दूषित नहीं करती हैं, न्यायालय कार्रवाई को दूषित नहीं करती हैं, उनका प्रावधान 460 में दिया गया है। ऑप्शन बी करेक्ट है यहाँ पे। अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 24, दंडादेश की पुष्टि करने की उच्च न्यायालय, कंफर्मेशन की बात कर रहा है यहाँ पे, की शक्ति का प्रावधान दंड प्रक्रिया संहिता की निम्नलिखित में से किस धारा में दिया गया है? तो यहाँ पर जो है दंडादेश की जो पुष्टि करने का प्रावधान है उसमें न्यायालय यानी उच्च न्यायालय की जो शक्ति है वो यहाँ पर ऑप्शन डी में दी है। ये हम लोग प्रश्न इस तरह का प्रश्न पहले भी देख चुके हैं, 368 में ऐसी बात कही गई है। 366 क्या कहती है? 366 कहती है अगर सेशन न्यायालय किसी को डेथ सेंटेंस देता है तो वो डेथ सेंटेंस तब तक लागू नहीं होगा जब तक कि हाई कोर्ट के द्वारा उसको कंफर्म नहीं कर दिया जाता, उसकी पुष्टि नहीं कर दी जाती है। तो ये बात जो है सेक्शन 366 कहती है। सेक्शन 367 क्या कहता है?
सेक्शन 367 जो होता है उसमें मजिस्ट्रेट की हाई कोर्ट की पावर दी गई है कि वो फर्दर evidence मंगा सकता है, यहाँ पर इंक्वायरी कर सकता है और उस सब चीज़ों के लिए यहाँ पर यहाँ पर जो है 367 कहता है। 369 क्या कहता है? 369 जो है कहता है कि जो कंफर्मेशन किया गया है वो न्यू जजमेंट और साइन बाय जो भी जो भी कंफर्म किया गया है, या तो कंफर्मेशन दे दिया गया है या फिर कोई नया जजमेंट न्यायालय ने दिया होगा हाई कोर्ट ने, दो या तो कंफर्म कर दिया जो सेशन कोर्ट ने जो जजमेंट दिया है, और या फिर जो है उसने उस जजमेंट को हटाते हुए अपना एक नया नया जजमेंट दिया है। तो दोनों ही बातों में जो भी मजिस्ट्रेट होंगे, जज होंगे वहाँ पर, वो कम से कम दो होंगे हाई कोर्ट के जज, और उनके द्वारा उस ऑर्डर पर साइन किया जाएगा। तो इसकी बात जो है सेक्शन 369 में बताई गई है। तो यहाँ पर इस प्रश्न का जो उत्तर होगा वो हमारा ऑप्शन डी है, यानी हाई कोर्ट की जो शक्ति दी गई है, यानी शक्ति की बात की जाए तो 368 दिया गया, और कंफर्मेशन की बात की जाती है जनरल प्रोविजन तो वो 366 में दिया है। अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 25, निम्नलिखित में से कौन दंड प्रक्रिया संहिता में सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर धारा धारा टू डी में परिवाद दिया गया है, सही है, यहाँ पर कंप्लेन की बात करते हैं। और धारा टू एच जो है वो अन्वेषण, यस इन्वेस्टिगेशन जो है वो यानी अन्वेषण जो है वो टू एच में दिया गया है। अगला है option C two R, yes R report, इसको याद करना बहुत ही आसान है। तो टू आर जो है वो पुलिस रिपोर्ट की बात करता है। और धारा टू डब्ल्यू, धारा टू डब्ल्यू में पीड़ित व्यक्ति नहीं दिया गया, क्योंकि पीड़ित व्यक्ति जो है वो धारा टू डब्ल्यू ए में दिया गया, तो टू डब्ल्यू ए है जो उसमें पीड़ित व्यक्ति की बात कही गई है। तो हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर, ये गलत है, तो आंसर डी सही होगा। अगले प्रश्न पे आते हैं, विचारण के पूर्व अभियुक्त का उन्मोचन, यहाँ यहाँ विचारण नहीं हो पाया, उससे पूर्व ही उसका उन्मोचन कर दिया गया, डिस्चार्ज कर दिया गया उसको, का प्रावधान दंड प्रक्रिया संहिता के निम्नलिखित में से किस धारा में किया गया है? तो नीचे दिए गए कूट के सहयोग से सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए है यहाँ पर धारा 227, ऑप्शन बी है 239, ऑप्शन डी है 255। तो और यहाँ पर जो है ऑप्शन दिए हुए हैं, ऑप्शन ए है यहाँ पर एक सही है, ऑप्शन बी है यहाँ पर एक दो सही है केवल, और ऑप्शन सी है यहाँ पर एक और दो दोनों सही है, और ऑप्शन डी है यहाँ पर एक और तीन दोनों सही है। तो यहाँ पर ऑप्शन बी सही है, एक और दो दोनों सही है। देखिए टू ट्वेंटी सेवन, तो टू ट्वेंटी सेवन में जो डिस्चार्ज का प्रोविज़न है वो सेशन कोर्ट, सेशन कोर्ट की बात करता है। यहाँ सेशन न्यायालय में जो है अगर विचारण के पूर्व ही जो है अभियुक्त के खिलाफ पर्याप्त साक्ष्य नहीं मिलते हैं तो न्यायालय होगा वो उसे डिस्चार्ज कर देता है।
और यहाँ पर धारा जो है 239 जो है वो वारंट केस में अगर मजिस्ट्रेट को लगता है कि यहाँ पर पर्याप्त साक्ष्य नहीं बनते, मामला नहीं बनता है, तो वहाँ पर अभियुक्त को डिस्चार्ज कर देगा। तो ये 239 में है। 255 क्या कहता है? तो 255 है, इन दोनों धाराओं से अलग है। यहाँ पर जो मजिस्ट्रेट है वो एक्विटल करेगा या फिर जो है कन्विक्ट करेगा। ये बात जो है, ये धारा चार्ज फ्रेमिंग होने के बाद की है। ये ये दोनों धाराएं चार्ज फ्रेमिंग होने से पहले की हैं। अगर मामला बनता है, विचारण यहाँ पे शुरू ही नहीं हुआ है, और अगर मामला नहीं बनता है तो वहाँ डिस्चार्ज कर दिया जाएगा, और यहाँ पर मामला बन जाता है, उसे लगता है कि हाँ मामला कुछ है यहाँ पर, तो यहाँ पर ट्रायल होगा। ट्रायल होने की पूरी प्रक्रिया के बाद जो है मजिस्ट्रेट यहाँ पर या तो व्यक्ति अभियुक्त को एक्विटल घोषित कर देगा, निर्दोष साबित कर मतलब घोषित कर देगा, और या फिर जो है उसको कन्विक्ट कर देगा, यानी दोषित कर देगा यहाँ पे। तो ये दो दोनों प्रावधान है, ये धारा 255 में दिए गए हैं। तो इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन सी हो जाएगा, एक और दो दोनों सही हैं। Thank you for watching this video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो आप इसे लाइक कर सकते हैं, अपने दोस्तों को और साथी संबंधियों को इसको शेयर कर सकते हैं, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.